बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
नमस्कार, आप सबका स्वागत है दिवाली के स्पेशल राशिफल में। 24 अक्टूबर 2022 से अगली दिवाली 12 नवंबर 2023 तक का समय आपका कैसा बीतेगा ये बताएंगे आपको इस विशेष राशिफल में। मकर राशि, मकर राशि वाले इस दिवाली से अगली दिवाली तक क्या करें, आपका समय कैसा रहेगा। देखिए, मकर राशि से तीसरे घर में देवगुरु बृहस्पति विराजमान हैं और मकर राशि में ही शनिदेव बैठे हुए हैं। मकर राशि वालों के लिए ये दिवाली बहुत सारी खुशियां लेकर आई है। आपकी इनकम बढ़ेगी। नवंबर 2022 से अप्रैल 2023 के बीच में आप अपनी आय को बढ़ाने में कामयाब होंगे। धन लाभ के रास्ते आपके लिए खुलेंगे। व्यापार को आगे बढ़ाने के अवसर मिलेंगे। आपकी कोशिशें रंग लाएंगी। आपको अपने लाभ हानि का विचार बहुत ध्यान से करना होगा, उसी के हिसाब से फैसले करने चाहिए। और हाँ, अपने खर्चों को कंट्रोल में रखने की कोशिश करिएगा। गैर जरूरी चीज़ों पर धन खर्च ना करें, नहीं तो आपका बजट बिगड़ सकता है। मकर राशि वालों को मित्रों से मदद मिलेगी और मित्रों की मदद से आपको इस दिवाली से अगली दिवाली तक तरक्की के कई अवसर प्राप्त होंगे। रिश्ते नाते कैसे रहेंगे मकर राशि वालों के इस दिवाली से अगली दिवाली तक? देखिए, अपने परिवार वालों से रिश्ते अच्छे रखने के लिए आपको और प्रयास करना चाहिए, तभी आपके रिश्ते और अच्छे होंगे। अगर आप चाहते हैं कि रिश्ते अच्छे रहें तो अपनी वाणी का प्रयोग सोच समझ करके करें। थोड़ा सा शुगर कोटेड बोलें, मीठा बोलें। मित्रों से आपको सहयोग मिलेगा। दूर के रिश्तेदारों से संबंध और बेहतर होंगे। सेहत कैसी रहेगी? देखिए, मकर राशि वालों की सेहत ठीक रहेगी। बस अपने खान पान का ख्याल रखें। यदि कोई मेडिसिन ले रहे हैं तो समय पर लेते रहिएगा और ऐसी चीज़ों का सेवन ना करें जो आपकी सेहत के लिए ठीक नहीं है। जनवरी 2023 से मार्च 2023 के बीच अपनी सेहत का थोड़ा ज़्यादा ख्याल रखिएगा। उपाय क्या करें जिससे कि इस दिवाली से अगली दिवाली तक का समय आपका बहुत अच्छा बीते। नियम बना लीजिए, प्रतिदिन गायत्री मंत्र का 11 माला जाप करें। इसके बाद अपने दिन की शुरुआत करिए। आप सुबह सुबह गायत्री मंत्र का जाप कर लेंगे, पूरा दिन आपका बहुत अच्छा बीतेगा और एक दिन अच्छा बीतेगा, दूसरा अच्छा बीतेगा। इस तरीके से इस दिवाली से अगली दिवाली तक का पूरा साल आपका बहुत अच्छा बीत जाएगा।